नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करने वाले दुनिया के सबसे पहले इलेक्ट्रिक स्पोर्ट्स बाइक के बारे में। दोस्तों ये एक स्पोर्ट बाइक कम, ये एक सुपर बाइक ज़्यादा है, क्योंकि इसकी टॉप स्पीड आपको तीन सौ प्लस देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना, आपको इस बाइक के बारे में हर चीज़ पता चल जाएगा। सो दोस्तों यहाँ पर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये जो बाइक है इसको हाल ही में एक सी ई एस नाम के शो में इसको रिप्रेजेंट किया गया था, जहाँ पर इस बाइक के बारे में स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स के बारे में काफ़ी अच्छे से बताया गया था। दोस्तों डेमोन नामक एक कंपनी है जिसने इसके ऊपर काम किया है और इसको अभी कुछ ही समय में लॉन्च करने वाली है। वेल, अगर इसके पहले खास फीचर के बारे में बात करें तो दोस्तों वो ये है कि ये जो अपना पोजीशन है यानी कि राइडिंग पोजीशन जो है उसको ये चेंज कर सकती है। इसमें आपको एक बटन मिलेगा, अगर आप वो बटन दबाते हो तो वो जो राइडिंग पोजीशन है उसका एक नेकेड बाइक जैसा भी हो सकता है, और उसी बटन को आप फिर से दबाओगे तो एक सुपर स्पोर्ट जैसा काफ़ी एग्रेसिव राइडिंग पोजीशन भी हो जाएगा, जिसमें कि उसका जो स्टीयरिंग डैम्पर है यानी कि फ्रंट में जो आपको सस्पेंशन मिलेगा यू एस डी सस्पेंशन, उसमें आपको चेंज देखने को मिल जाएगा। प्लस इसका जो वाइजर है वो भी उसका पोजीशन चेंज हो जाएगा ताकि आपको एरोडायनेमिक्स काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाए। वेल, अभी अगर हम नेक्स्ट फीचर की बात करें तो इसमें आपको तीन सौ साठ डिग्री सेंसर देखने को मिल जाएगा, जो कि चारे बाजू यानी कि अगर आपकी बाइक इधर खड़ी है तो सर्कल में पूरे के पूरे तीन सौ साठ डिग्री के अंदर जितने भी ऑब्स्टिकल्स है या फिर जितने भी आगे पीछे कार बाइक्स आ रही है उनको सेंस करेगा और आपको बताएगा कि आपको कितने स्पीड में रहना चाहिए, पीछे कौन सी कार आ रही है कौन सी नहीं आ रही है। वेल, अभी अगर हम नेक्स्ट फीचर की बात करें तो इसमें आपको रियर व्यू कैमरा भी मिलेगा, जिस वजह से अगर कोई पीछे से स्पीड में आ रहा हो तो आपको पहले ही डिस्प्ले में दिखा देगा कि आपके पीछे ये लोग आ रहे हैं। वेल, दोस्तों इसमें आपको कॉर्नर मैनेजमेंट भी देखने को मिल जाएगा। दोस्तों कॉर्नर मैनेजर मैनेजर में ये होगा कि जब आप कोई भी कॉर्नर करते हो और वो कॉर्नर को आप जानते नहीं हो तो तीन सौ साठ डिग्री सेंसर के वजह से आपको पता चल जाएगा कि आपको यहाँ पर कितना डिग्री कॉर्नर करना चाहिए, कॉर्नर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें तीन सौ साठ डिग्री सेंसर है तो ये आगे पीछे साइड का सब कुछ सेंस पहले ही कर लेगा। क्योंकि जब हम कॉर्नर करते हैं तब राइडर कॉर्नरिंग के टाइम आगे देख नहीं पाता है, लेकिन तीन सौ साठ सेंसर को पता चल जाएगा, जिस वजह से आपको मीटर कंसोल में नोटिफाई कर देगा कि आप कॉर्नरिंग कर सकते हो और इतना डिग्री कॉर्नरिंग कर सकते हो। वेल, अभी हम इसके नेक्स्ट फीचर की बात करें तो इसमें आपको एक सिक्स इंच का डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, जिसमें कि आपको हर चीज़ हर इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। वेल, अभी अगर हम इसके जीरो टू सिक्सटी की बात करें तो इसको जीरो टू सिक्सटी अचीव होने में तीन सेकंड लगते हैं और जीरो टू हंड्रेड की बात करें तो जीरो टू हंड्रेड में इसको साढ़े चार सेकंड के आसपास लग जाते हैं। अगर हम लुक्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर मैं सिर्फ अपने हिसाब से बता रहा हूँ, इसके लुक्स मुझे काफ़ी हद तक आर वन से सिमिलर लगते हैं। दोस्तों ये जो सुपर बाइक होने वाली है ये एक फुल्ली electric superbike होने वाली है। अगर हम यहाँ पर पावर की बात करें तो इसमें आपको दो सौ बी एच पी का पावर देखने को मिल जाएगा। अगर हम टॉप स्पीड की बात करें तो इसके टॉप स्पीड आपको तीन सौ इक्कीस ऐसा कंपनी क्लेम करती है, यानी कि तीन सौ इक्कीस किलोमीटर पर आवर के इसके टॉप स्पीड है जो कि कंपनी क्लेम कर रही है।
अभी यहाँ पर हम माइलेज यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में रेंज की बात करें तो अगर आप इसे सिटी में चलाओ तो आपको तीन सौ का रेंज मिल जाएगा और अगर आप इसे हाईवे में चलाओ तो इसमें आपको चार सौ तिरासी का रेंज देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये राइडिंग कंडीशन के ऊपर रेंज काफ़ी डिपेंड कर जाता है। तो दोस्तों ये जो बाइक का नाम है, ये बाइक का नाम है हाइपर स्पोर्ट एच एस और इसे डेमोन नामक एक कंपनी बना रही है। दोस्तों ये मोटर शो में हाल ही में लॉन्च की लॉन्च नहीं इसको शोकेस किया गया था और इसके बारे में काफ़ी कुछ बताया गया था। वेल, अब हम बात करते हैं कि क्या ये बाइक इंडिया में लॉन्च होगी। दोस्तों ये बाइक इंडिया में लॉन्च हो सकती है। कंपनी इंडिया में इस बाइक को तभी लॉन्च करेगी जब इंडियन कस्टमर्स इस बाइक को एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि दोस्तों ये जो बाइक है यह आपको काफ़ी महंगी देखने को मिलने वाली है। Damon motorcycles ने अभी तक इसका सी ई एस मोटर शो में भी नहीं बताया कि इसका प्राइस क्या होने वाला है, लेकिन अगर इंडिया में इलेक्ट्रिक बाइक को काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है तो डेमोन भी फोर श्योर आपको इंडिया में हाइपर स्पोर्ट एच एस ये लॉन्च कर देगी। वेल दोस्तों ये तो था मेरा वीडियो। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। आपके मन में कोई भी सवाल हो तो मुझसे कमेंट में पूछ लेना। Thanks for watching and I really appreciate your time.